इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Swadeshi Medohar Guggul Vati पाचन में सुधार करती है और वजन घटाने में मदद करती है। हरड़ में कसैले, कायाकल्प, रेचक और विरेचक गुण होते हैं। बहेड़ा प्रकृति में रेचक है और शुद्धिकरण चिकित्सा में प्रयोग किया जाता है। आंवला हृदय रोगों से लड़ता है, मूत्रवर्धक गतिविधि और चयापचय गतिविधि को बढ़ाता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, नागरमोथा भूख को बढ़ावा देने और दस्त के इलाज में प्रभावी है। दो, चित्रकमूल का उपयोग आंतों की परेशानी, पेचिश, ल्यूकोडर्मा, सूजन, बवासीर, ब्रोंकाइटिस और यकृत की बीमारियों के इलाज में किया जाता है। तीन, वैविधांग रक्त को डिटॉक्स करता है, त्वचा के रंग में सुधार करता है और कायाकल्प उद्देश्य के लिए भी उपयोग किया जाता है। चार, शुद्ध गुग्गुल का उपयोग गठिया के इलाज और उच्च कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम करने के लिए किया जाता है। पाँच, अरंड का तेल रेचक के रूप में प्रयोग किया जाता है, जोड़ों के दर्द को कम करता है और प्रतिरक्षा को बढ़ाता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।